question 44 में बताना है कौन सा statement incorrect है बच्चों ठीक है incorrect पता करना है पहला कहता है coefficient of sliding friction has a dimension of length ये coefficient भी कह दिया है और length भी बोल दिया है सरा सर ये गला थे statement ठीक है पहला ही गला थे तो पहला ही अपना सही हो जाएगा इनको पढ़ लेते हैं अपन friction force opposes relative motion ये तो standard सी theory है और ये सही है ठीक है limiting value of static friction is directly proportional to normal reaction आपको पता होता है बच्चों friction is proportional to normal तो ये भी सही है ठीक rolling friction sliding से छोटा होता है दुनिया जानती है ये mu of r less than mu of s तो तीनों के तीनों सही है और ये तो पहले ही इसने गलत बात बोल दिये हैं आगे पढ़ना नहीं है coefficient भी कह रहा है और length भी कह रहा है ये गलत है इसलिए हमारा यह answer सही होगा ठीक है क्यक्ष पत्सकी होगो पत्सी स्वेश लगने करेंपें इसने मोले